Hi everyone, welcome to Sleepy Classes and आज हम पढ़ेंगे about ecotones. So what are ecotones? Ecotones होते क्या हैं, हम किस जगह को इकोटोन बोलते हैं। सो इकोटोन क्या होता है, ये एक ट्रांजिशन जोन होता है बिटवीन टू इकोसिस्टम्स। मान लीजिए ये दो इकोसिस्टम है, एक फॉरेस्ट है एंड एक ग्रासलैंड है, इसके बीच में जो ये बाउंड्री प्रेजेंट है या इसके बीच में जो ये जोन प्रेजेंट है, इनको हम बोल देते हैं ecotone zone. And ecotone zones की स्पेशल बात ये होती है कि यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा हमें बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी मिलती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डाइवर्स फ्लोरा एंड फौना जो है वो यहाँ पर मिलता है। ecotones के एग्जाम्पल्स, अगर एग्जाम्पल्स की बात करें तो एग्जाम्पल्स क्या क्या हो जाते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं हमारे मार्शलैंड्स, जो कि किसके बीच में प्रेजेंट होते हैं, ड्राई और वेट इकोसिस्टम के बीच में जो है ये पाए जाते हैं। सेकेंडली हमारे आ जाते हैं ग्रासलैंड्स, जो जनरली हम डेजर्ट एंड फॉरेस्ट के बीच में पाए जाते हैं। देन आ जाते हैं हमारे मैंग्रोव फॉरेस्ट्स। मैंग्रोव्स कहाँ पाए जाते हैं, जो मरीन इकोसिस्टम है, जो भी हमारे लेक्स हैं, ओशंस हैं एंड जो टेरेस्ट्रियल जो लैंड इकोसिस्टम है, उन दोनों के बीच में जो ट्रांजिशन जोन आता है that are mangrove forest. India में बात करें तो सुंदरबंस जो हैं they are the mangrove forest, ठीक है। देन आ जाती है हमारी एस्चुरीज। एस्चुरीज किसके बीच में होती है, सॉल्ट वाटर और फ्रेश वाटर के बीच में जो ये ट्रांजिशन जोन होता है, they are known as estuaries, ठीक है। तो ये सारे के सारे marshlands, grasslands, mangrove forest, estuaries, ये सारे के सारे क्या हैं, ecotones हैं। अब इसके characteristics क्या होते हैं, पहले ही बताया कि ecotones क्या है, दो इकोसिस्टम के बीच में। जैसे इस पिक्चर में देखो, ये डेसिडियस फॉरेस्ट स्पीसीज है, ये ग्रासलैंड स्पीसीज है एंड इसके बीच में ये जो जोन है it is grassland forest ecotone, ठीक है। सो अब इस जोन के क्या है, हमारे डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स क्या हो सकते हैं। पहला तो ये वाइड भी हो सकता है, नैरो भी हो सकता है। दूसरा it is a zone of tension, ये जोन ऑफ टेंशन की तरह है। अब जोन ऑफ टेंशन क्यों है, क्योंकि इसमें जो भी, इसमें जो एनवायरनमेंट है वो किससे इन्फ्लुएंस हो रहा है, दोनों इकोसिस्टम से इन्फ्लुएंस हो रहा है। सो इसीलिए ये क्या है, एक जोन ऑफ टेंशन बन जाता है। थर्डली ये क्या है, इसमें जो है जो स्पीशीज़ पाए जाते हैं वो कम्प्लीटली डिफरेंट होते हैं इन दोनों इकोसिस्टम्स के। बाकी दोनों इकोसिस्टम्स में कौन से स्पीशीज़ पाए जाते हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मीन्स उससे कम्प्लीटली डिफरेंट स्पीशीज़ जो होते हैं वो इस रीजन में जो है वो पाए जाते हैं। जो ecotones होते हैं वो नेचुरल भी हो सकते हैं, मैन मेड भी हो सकते हैं। नेचुरल के हमने एग्जाम्पल देखे, एस्चुरीज देखे, मार्शलैंड्स देखे, मैंग्रोव्स देखे, ग्रासलैंड्स देखे। मैन मेड का एग्जाम्पल क्या होता है, जनरली जो एग्रीकल्चर फील्ड और फॉरेस्ट के बीच में ना एक बाउंड्री बनाई जाती है, एक जोन बनाया जाता है, इकोटोन जोन, तो वो क्या है, वो हमारे क्या है, वो हमारे मैन मेड ecotones जो हैं वो होते हैं। अब बात करते हैं एज इफेक्ट की। एज इफेक्ट इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। एज इफेक्ट होता क्या है, अगर एज, अगर हम हिंदी में उसको ट्रांसलेट करें तो एज क्या होता है, एज मतलब किनारा, किनारे पे तो दो बाउंड्रीज़ हैं, ठीक है, दो हमारी बाउंड्रीज़ हैं। अब दोनों के किनारे पे क्या है, दोनों के दोनों के जो किनारा है उससे उस पर क्या हो रहा है, पॉपुलेशन चेंज हो रही है, कम्युनिटी स्ट्रक्चर में चेंज आ रहा है, उस चीज़ को हम बोल देते हैं एज इफ़ेक्ट। और पॉपुलेशन में चेंज आता है, कम्युनिटी स्ट्रक्चर में चेंज आता है, स्पीशीज़ में काफ़ी ज़्यादा हमें डाइवर्सिटी देखने को मिल जाती है, ठीक है। So this is termed as edge effect. और जो स्पीशीज़ यहाँ पर पाए जाते हैं उन्हें हम क्या बोल देते हैं, एज स्पीशीज़ हम जो है वो उनको बोल देते हैं। नेक्स्ट, अब इसकी importance क्या है? Ecotones जो है वो बहुत ही ज़्यादा अब इंपॉर्टेंट टॉपिक बन गया है साइंटिस्ट के लिए। वाई तो इतनी इतनी ज़्यादा importance क्यों है? पहला तो बहुत ज़्यादा वैरायटी के ऑर्गेनिजम्स हमें यहाँ पर जो है वो मिल जाते हैं। दूसरा कि एक अच्छा नेस्टिंग प्लेस ऑफर करते हैं फॉर द एनिमल्स, जो माइग्रेटरी एनिमल्स होते हैं या कोई ऐसे एनिमल्स जो नेस्टिंग के लिए प्लेस ढूंढ रहे हैं या खाने के लिए प्लेस ढूंढ रहे हैं, तो उसके लिए काफ़ी अच्छा नेस्टिंग प्लेस बन जाता है। तीसरा, it serve as a bridge of gene flow. Gene flow काफ़ी होता है यहाँ पे, क्योंकि क्या है, दो पॉपुलेशंस हैं, एक पॉपुलेशन इधर है, एक पॉपुलेशन इधर है, यहाँ से भी क्या है जीन फ्लो हो रहा है, यहाँ से भी जीन फ्लो हो रहा है, तो एक ब्रिज बन जाता है जीन फ्लो का। फिर वो वो जो जीन फ्लो हो रहा है वो एक पॉपुलेशन से दूसरी पॉपुलेशन में हो रहा है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जेनेटिक बायोडाइवर्सिटी क्या है प्रेजेंट है, सो उससे काफ़ी ज़्यादा जो है वो जीन फ्लो जो है वो होता है। थर्ड क्या है, ये बफर जोन्स की तरह एक्ट करते कर सकते हैं। बफर जोन्स क्या होते हैं, बफर जोन्स क्या करते हैं, प्रोटेक्शन ऑफर करते हैं। प्रोटेक्शन कैसे ऑफर कर सकते हैं, जैसे हमारे वेटलैंड्स हैं, वेटलैंड्स किस किस के बीच में होते हैं, जो हमारा वेट इकोसिस्टम है एंड टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के बीच में। तो क्या है, वेटलैंड्स मान लीजिए कोई पॉल्यूटेंट्स हैं तो वेटलैंड्स उन सारे पॉल्यूटेंट्स को एब्जॉर्ब कर लेगा और उन्हें वापस से वो जो है हमारे नदी में या ओशन में जो है वो जाने से रोक लेगा। सो उसकी वजह से क्या हो गया, हमारा एक, एक इकोसिस्टम क्या हो गया, प्रोटेक्ट हो गया। सो इस तरह से वो क्या है, प्रोटेक्शन ऑफर करते हैं। नेक्स्ट क्या है, इकोसिस्टम बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव इंडिकेटर होते हैं ग्लोबल क्लाइमेट चेंज के, ठीक है। ग्लोबल क्लाइमेट चेंज के मीन्स देखो, क्योंकि यहाँ पे जो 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 भी हमारा एनवायरनमेंट है वो दोनों इकोसिस्टम से इन्फ्लुएंस हो रहा है, ठीक है। और जो भी क्लाइमेट जो एनवायरनमेंट जो बन रहा है वो क्यों बन रहा है, because of the of the climate change, ठीक है। दोनों इकोसिस्टम अलग अलग हैं, इनमें क्लाइमेट चेंज की वजह से ही क्या है, एक न्यू बीच में बाउंड्री है, एक जोन जो है वो इकोटोन जोन बन रहा है। सो ये काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव इंडिकेटर्स हैं of global climate change. So ये था आज का लेक्चर, I hope आपने एंजॉय किया।